Hello viewers, welcome back to Kusum's kitchen. मैं हूं वंदना और आज मैं बना रही हूं जो हम भरवा सब्जियां बनाते हैं उसके अंदर डालने वाला मसाला। तो कुछ इस तरह से ये दिखता है। शुरू करते हैं हम मसाले को बनाना और फिर बाद में बात करते हैं किस तरह से इसे यूज़ किया जाता है। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर वन एंड हाफ स्पून धनिया सीड यानी कि करिएंडर सीड्स ले लिए हैं। वन स्पून मैंने सौंफ यानी कि फेनल सीड ले लिया है और यहाँ जाता है हाफ स्पून मेथी दाना। थोड़ा कम ही डालें, अदरवाइज़ ये थोड़ा सा बीटर कर देगा आपके मसाले को। साथ ही मैं यहाँ पर पाँच छः मैंने रेड जो ड्राई चिलीज़ आती है, लाल वाली सूखी मिर्च, वो ले ली है। और ये है हाफ स्पून क्यूमिन सीड और जीरा। दस से पंद्रह हम यहाँ पर ब्लैक पेपर यानी कि काली मिर्च ले लेंगे। और ये है क्लोव, आठ से दस लौंग ले लें आप। ये है नाइजेला सीड यानी कि जो कलौंजी होती है वो हमने डाली है वन फोर्थ स्पून। इलायची हमने डाली है यहाँ पर हरी वाली थ्री और फोर है कैशू नट्स और ये है फोर बादाम और आमंड्स। तो चलिए हम गैस को ऑन कर देते हैं और फिर बात करते हैं हमारे मसाले की। हम इसे कंटिन्यू चलाते हुए तब तक भुनेंगे जब तक कि इसका कलर थोड़ा सा चेंज नहीं हो जाता है, भीनी भीनी खुशबू तब तक आना शुरू नहीं हो जाती है और इसमें एक क्रंची सी आवाज़ आना शुरू नहीं हो जाए। इसे बनाने में यानी कि भुनने में लगेगा आपको दो से तीन मिनट का टाइम। फ्लेम को हमें रखना है लो और इसी तरह से हम इसे भूनेंगे। अब ये मसाला किस तरह से यूज़ किया जाता है, तो पहले तो जो हम भिंडी बनाते हैं, भरवा भिंडी, गिलकी या फिर कोई भी भरवा सब्ज़ी आप बनाते हैं, करेले बनाते हैं या फिर हम बैंगन बनाते हैं, उनका जो हम भरवा मसाला बनाते हैं, कभी बेसन का या फिर कभी दाल वगैरह का या फिर कभी मूंगफली का भी हम उसमें स्टफिंग करते हैं, तो वो जो स्टफिंग का मसाला बनाया जाता है उसके अंदर आप ये वाला जो पाउडर मसाला है इसे एक से डेढ़ चम्मच ऐड कर दें। आपका जो स्टफिंग है, जो सब्ज़ी है आपकी, उसका टेस्ट बहुत ही इम्प्रूव होगा, बहुत ही लाजवाब बनेगा। इस वक्त इसकी खुशबू जो है वो काफ़ी अच्छी आ रही है। मसाले हमारे काफ़ी अच्छे से क्रंची हो गए हैं, भीनी भीनी खुशबू आने लगी है और इनका कलर जो है वो गोल्डन कलर हो गया है। गैस को अब हम बंद कर देंगे और इसे हम कर लेंगे ठंडा। पहले मैंने जो मोमो मसाला बनाया था मेरे चैनल पर, उसकी रेसिपी अगर आप चाहें तो चेकआउट कर सकते हैं। उसे आप लोगों ने बहुत पसंद किया था। उसके बाद मैं आपके लिए ये रेसिपी लेकर के आई हूँ। I hope ये भी आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगी। इस मसाले के अंदर मैंने ऐड कर दिया है हाफ स्पून चाट मसाला। ये जो मसाला है इसे एक बार आप पीस करके, ग्राइंड करके और एयर टाइट कंटेनर में डाल करके स्टोर करके रख सकते हैं। घर पे जब भी आप भरवा सब्ज़ी बनाएं, भरवा सब्ज़ी के अंदर जो स्टफिंग बनाते हैं, जो भरवन हम बनाते हैं, उसके अंदर आप इसमें से एक से डेढ़ चम्मच मसाला डाल करके मिला लें और फिर उसके बाद में आप स्टफिंग करें, आपकी सब्जियां बहुत ही Tasty बनेगी। चाट मसाला के साथ में मैंने यहाँ पर आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच रेड चिली पाउडर, चार चुटकी हल्दी पाउडर और आधा चम्मच मैंने डाला है डेसिकेटेड कोकोनट यानी कि नारियल का बूरा।
और इसमें जो खड़ी वाली लाल मिर्च थी इसके डंठल को हम हटा देंगे और इसके बाद इन्हें हम एक ग्राइंडर जार में डाल करके अच्छे से बारीक पीस लेंगे। जब भी आप घर पे कोई मसाला बनाते हैं, पाउडर मसाला अगर आपको बनाना है, उससे पहले अगर आप भून रहे हैं उसे, तो मेक श्योर करें कि आप उसे ठंडा करके ही पीसें। इससे आपके जो फ्लेवर हैं मसाले के वो बिल्कुल एज इट इज़ रहेंगे। भूनने के बाद अगर आप मसालों को ठंडा नहीं करते हैं, बिल्कुल गर्म ही अगर आप उन्हें पीस लेते हैं तो उनके जो फ्लेवर है वो कम हो जाते हैं। अब हम इसे बिल्कुल बारीक पीस लेंगे। अब देख सकते हैं बिल्कुल फाइन मसाला बन करके रेडी हो चुका है। अब हम इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे एक एयर टाइट कंटेनर के अंदर और इसे आप जब चाहें तब यूज़ कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। बेल आइकन को हिट कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thanks for watching.